अभी गर्मी का मुशम है और आप बेल का शौझ मेरा परचा अगर बच्चा नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे बना पैस्ट्रीम है boost क peng धोस्ट है आपको पसंद आएंगा हम बना रहे हैं तो यह साफिए अपको तोड़ना है आप तोड़े आप पटक के विड जैसा तोड़ सकती हो ज़िध हैं तोड़ी हूं इसे ऊपल्ड भी कहते हैं पामारगें में आपको बिल जाएगा और तोड़ने का वाद देखिए इसका अंदर म पुरा अचहा तरीक्त ओहां तो तरह वीकलर देखा रहा हूँ अयुदध अक्ट Funam इतना निकला और यो थोड़ेशी सबस्क्राइन धाया दूरे से वन्हले से सभा और लिगे काशिव पानि तहले हैं और जादा दालने से चांड लेना है यह देखिया आप निचर निचर के उठा लेना है इसको फेक देना है इसका कोई ज़र्यूरत नहीं है अब यह जो पाल्फ हमारा निकला है इसे गाड़ा है तो और थोड़ा मैं पानी इसमें एड़ करूँगी और अब देखिए इसको हम चान लेंगे और चानने के निये चाननी नेना है और दूसरा पोल में हम इसे चान लेंगे जैसे वीडियो में देखा रही हूं मैं ऐसे आपको भी और जो बेजा है और जो रेषा है इसको निकल दीने दिना अभी ये गाड़ा है बोहुत अर इतना गाड़ा में फूस्री नहीं बनेगा तो मेरे को और थोड़ा सब्सक्राइश एड़ करना है और फिर भी मैं बता रहे हूं पानी अप धिरे से ईड़ करें साथ में डालूंगी अगर टेस्ट करके मैं देखूंगी तो देखी कि मेरे को पूरा लगा थोड़ा सा मीटास कम था तो मैं पूरा चीनी डाल दी इसका कॉंसिस्टेंस से आप देख लीजिए यह ऐसा राएगा ज्यादा कड़ा नहीं की और ज्यादा पतला भी नहीं आपको एक मोल्ड ले लेना है और यह मोल्ड मैं ले ली हूँ मेरा पास यही मोल्ड था और मोल्ड में आपको डाल देना है अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप ग्लास में भी बना सकते हूँ स्टील का ग्लास हो पिपर का ग्लास हो आप उसमें भी बना सकते हो आराम से इज क्योंकि हम स्टीक लगाएंगे तो फाइल का पेपर डालना जोरूरी है और आइस किस्टाल भी लग सकता है अगर आपके पास फाइल पेपर नहीं हो तो आप पहले इसको फ्रीजर में रग दे डेर से दो घंटा के लिए उसके बाद थोड़ा सा सेट हो जाए तो आप उसके बात स्टीक लगाएं कि अभी लिक्वीड है स्टीक लगाने से स्टीक ठीक से सिधा नहीं राएगा सिधा रहने के लिए स्टीक को फाइल का पेपर डालना जोरूरी है अगर नहीं राए तो आप दूसरा प्रोसेस अपनाएं तो अब हम इसे आठ से दोस मिनिट या तो और नाइट डीप फ्रीज में रख देंगे अगर मैं ओवर नाइट इसको रख दी थी और अभी फ्रीजर से मैं निकाल के लाई हूं देखते हैं यह कैसा बना है अच्छा यह फ्रीजर से निकालने का बात साथ यह डीमोल नहीं होता है इसे पानी में थोड़ा सा वीच से तिरी सेकेंड डिप करके रखना पड़ता है जो वीडियो मेरा स्कीप हो गया सौरी मैं नहीं दीका पाई हूं तो इसे मैं धिरे धिरे डिमोल कर ले रही हूं आज का रेचिपी आपको कैसा लगा कमेंट सेस्क्राम में जरूर बताए अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और अपना दोस्तों में सेयार करने ना भूले चैनल पर पहले बार हो तो सब्सक्राइब करके जाए इंसला मिलता है नेक्स वुडियो में अल्ला हाफीज